For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Moviez Adda. हाल ही में भारत सरकार ने उर्दू भाषा को प्रमोट करने के लिए बॉलीवुड के तीन A lister stars Shahrukh Khan, Salman Khan और katrina kaif को किया अप्रोच और उर्दू भाषा को प्रमोट करने की जिम्मेदारी अब उनके कंधों पर है। लेकिन सरकार के इस मूव से नेटिजन्स काफी नाराज हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि इन ए लिस्टर्स के बदले उन्हें ऐसे सेलिब्रिटीज को चांस देना चाहिए था जो कि खुद उर्दू से वाकिफ हैं। बॉलीवुड में गुलजार और जावेद अख्तर जैसे कई सेलेब्स हैं जिन्हें उर्दू का काफी ज्ञान है। ऐसे में इन स्टार्स को मौका देने के बजाय जब सरकार ने सलमान, शाहरुख और कटरीना को मौका दिया तो इन लोगों को ये सही नहीं लगा। अब सरकार के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनकी बात भी सही है। सरकार का मानना है कि सलमान, शाहरुख और katrina kaif बहुत बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं, तो अगर उनसे उर्दू में कुछ लाइंस रिकॉर्ड करवा कर प्ले किए जाएं तो लोग सुनेंगे जरूर और उनके कहने पर लोग उर्दू को लेकर सीरियस भी हो जाएंगे। तो सरकार और नेटिजन्स के कॉन्फ्लिक्टिंग व्यूज के बारे में आपका क्या कहना है, हमें जरूर बताएं।